अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे कच्चे आलू से बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता। ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनता है और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी होता है। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आलू को अच्छे से वॉश कर लेना है, उसके बाद उसे उसका छिलका निकाल देना है। दोबारा से इसे वॉश कर लेना है। ये रेसिपी काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, सारी चीज़ें आपके किचन में आसानी से मिल जाएगी। वीडियो को फुल वॉच करिएगा, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा। इंशाल्लाह आपकी भी पूरी जो है बलून जैसी अच्छी सी फूलेगी और क्रिस्पी बनेगी, काफ़ी देर तक फूली रहेगी। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले मैंने आलू को काट लिया है। अब इसे प्याज को भी काट लेंगे, बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। तो इसके अंदर बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स लगते हैं और ये पूरी जो है काफ़ी ज़्यादा खस्ता बनती है और काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनती है, वो भी गेहूं के आटे से। तो दोनों चीज़ों को अच्छे से काटने के बाद दोबारा से अच्छे से वॉश कर लिया और इसे ट्रांसफ़र कर दिया है ग्राइंडर जार में। दो हरी मिर्च तोड़कर डाल दिया है। तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा इंच अदरक का टुकड़ा। लहसुन के कलियाँ नहीं ऐड करेंगे, अगर आपकी मर्ज़ी हो तो आप ऐड कर सकती हैं। इसको अच्छा सा पेस्ट बना लिया है, बगैर पानी डाले हुए अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। उसे रख देते हैं एक साइड पे। एक कप गेहूं का आटा लिया है, नॉर्मल आटा है जिससे हम चपाती बनाते हैं। वन टेबल स्पून चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा करी पत्ता बारीक चॉप किया हुआ, हाफ टी स्पून ज़ीरा, साबुत ज़ीरा लिया है। इसका फ्लेवर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है, स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा। हाफ टी स्पून नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। फोर टी स्पून मैंने लिया है चावल का आटा। तो चावल के आटे से ये पूरी जो है काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी। तो अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसके अंदर सूजी भी ऐड कर सकती हैं। जो मैंने आलू को पेस्ट बना के रखा था उसे डाल देंगे और अच्छे से इसे एक डो बना लेंगे। इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करेंगे। इसी से ही एक अच्छा सा डो बन के तैयार हो जाएगा। अगर आपको लगे कि हल्का गीला है तो आप थोड़ा सा आटा और डाल सकती हैं, बट पानी नहीं डालिएगा। तो आप देखेंगे एक अच्छा सा डो बन के तैयार होगा। इस डो को ना ही ज़्यादा हार्ड बनाना है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट, जैसे कि हम पराठे के लिए डो बनाते हैं वैसे ही डो हमें बना के तैयार कर लेना है। तो दोस्तों, अगर आज की वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं आप तक पहुंचे सबसे पहले। फैमिली फ्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो लीजिए दोस्तों, डो को अच्छे से मैंने रेडी कर लिया है। तो काफ़ी अच्छे से मैंने इसे गूंद लिया, आप देख सकते हैं।
ना ही यह ज़्यादा सॉफ्ट है और ना ही ज़्यादा हार्ड है। मीडियम डो बना के तैयार किया है। तो चलिए अब इसके पेड़े कट कर लेते हैं। आपके पास टाइम है तो आप एक से डेढ़ मिनट के लिए एक साइड पे रख सकती हैं या चाहे तो डायरेक्टली इसे बना सकती हैं। तो मैंने इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है। अब इसके पेड़े कट कर लेंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है, एक बार में आप ढेरों पूड़ियाँ बना के तैयार कर सकती हैं। आप इसे जब भी दिल करे तो आप इसे बनाएं और इंजॉय करें। मसाला पूरी बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। मेरे चैनल पे बहुत सारी ऐसी रेसिपीज़ अवेलेबल हैं जो कि काफ़ी सिंपल तरीके से बनके तैयार होती हैं, जो कि आपके किचन में, आपके घर में अवेलेबल हों, उसी से आप बना सकते हैं। तो प्लीज़ अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो जाके चेकआउट कर लीजिएगा, इंशाल्लाह आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो एक बड़ी सी रोटी बना के मैंने तैयार कर लिया है। रोटी को नहीं ज़्यादा पतला बनाना है और नहीं ज़्यादा मोटा बनाना है, जैसा कि पूरी के लिए हम बनाते हैं वैसे ही हमें ये रोटी बना के तैयार कर लेना है। बस मैंने बड़ी साइज़ में बनाना है, बनाया है ताकि एक बार में ढेरों सारी पूरियाँ बन के तैयार हो जाएं। तो एक ग्लास लिया है, आपके पास कोई भी कटर वगैरह हो तो आप ले सकती हैं। तो आप चाहें छोटी बड़ी जिस साइज़ की पूरी बनाना चाहती हैं आप बना सकती हैं। तो मैंने कुछ ग्लास से कट किया है और इस तरीके का एक कैप लिया है, इससे भी कट कर लेंगे, थोड़ा बड़ी साइज़ का है। तो ये आगे का हिस्सा जो है ज़्यादा शार्प नहीं होता है तो इससे थोड़ा मुश्किल होती है, और जो ग्लास वाला हिस्सा होता है या फिर कोई शार्प बर्तन हो तो उससे आप कट करेंगे तो काफ़ी ईज़िली ये कट जाती है। तो आप देख सकते हैं एक बार में ढेरों सारी पूरियाँ बनके तैयार हो सकती हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, आपको बार बार बेलने की ज़रूरत भी नहीं होगी। और जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे निकाल लेंगे, उसे वेस्ट नहीं करेंगे, दोबारा से पेड़ा बना के और रोटी बना लेंगे, फिर उसी से हम सारी पूरियाँ बना लेंगे। तो देखिए दोस्तों, कुछ मैंने छोटे साइज़ की पूरियाँ बनाया है और कुछ बड़ी साइज़ की। तो इसमें से जो भी पूरियाँ आपको पसंद हो उस साइज़ की पूरियाँ आप बना के तैयार कर सकती हैं। गैस पे मैंने एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, जो कि अच्छे से गर्म हो चुका है। उसके बाद मैंने वन बाई वन करके सभी पूरियों को डाल देना है और हल्के हल्के हाथों से प्रेस करना है। तो आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त ये फूली फूली सी ये पूरी बनके तैयार हुई है। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है दोस्तों और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी है, क्योंकि इसे मैंने गेहूं के आटे से बना के तैयार किया है। अगर आप गेहूं के आटे से नहीं बनाना चाहती हैं तो आप मैदे से भी इसे बना सकती हैं। तो इस तरीके से मैंने सारी पूरियों को बना के तैयार कर लिया है। तो आप देखिए वन बाय वन करके सभी पूरियों को मैं फ्राई करूँगी और सभी पूरियाँ गुब्बारे जैसी, बलून जैसी फूल के तैयार होती हैं और काफ़ी देर तक ऐसे ही बनी रहती हैं। तो आपको जब भी, भी कुछ अच्छा खाने का मन करे या कोई अच्छी सब्ज़ी बना रही हो, मसालेदार आलू की सब्ज़ी, तो उसके साथ भी इसे सर्व कर सकती हैं या छोले के साथ सर्व कर सकती हैं। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है दोस्तों। तो ये देखिए सारी पूरियाँ फूल के तैयार हो रही हैं।
गेहूँ के आटे से इतना ज़बरदस्त नाश्ता आपने सोचा नहीं होगा तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया होगा। और जिन लोगों ने अभी तक प्यार और सपोर्ट बनाए रखा है तो मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग भी प्यार और सपोर्ट बनाए रखें ताकि मैं आप सबके लिए एक अच्छे से अच्छी वीडियो बना सकूँ और आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। तो अपना प्यारा सा कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा और लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, क्योंकि लाइक he आप लोग की तरफ से हमारे लिए इनाम होता है और हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। इसे मोटिवेट होकर आप सबके लिए एक अच्छे से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सारे पूरियाँ अच्छे से फूल चुकी हैं, सभी को मैंने निकाल लिया। जो छोटी साइज़ की पूरियाँ हैं उसे मैं दिखा रही हूँ, वो भी काफ़ी अच्छे से फूल जाती हैं। तो आपको जो साइज़ की पूरियाँ बनाना हो तो आप इजली बना सकते हैं, काफ़ी सिंपल तरीका है। एक बार में आप ढेरों सारी पूरियाँ बना के तैयार कर सकते हैं। तो पानी पूरी की रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पे अपलोड की है, बहुत ही सिंपल तरीका है और सारी पूरियाँ अच्छे से फूल के तैयार होती है। बहुत ही परफेक्ट तरीका बताया है। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके चेकआउट करिएगा, इंशाल्लाह आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो इस तरीके से मैंने सारी पूरियों को फ्राई कर लिया है। तो आप देख रहे हैं ये भी पूरियाँ काफ़ी अच्छे से फूल गई हैं, कोई ऐसी पूरी नहीं बची है जो कि नहीं फूली हुई है। तो आप भी बनाएं बलून जैसी पूरियाँ घर पे और फैमिली फ्रेंड के साथ इंजॉय करें। तो देखिए बाकी की पूरियों को ऐसे ही हम फ्राई कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम इसे कर लेते हैं सर्व। तो आप ये देखें कितनी ज़बरदस्त ये मसाला पूरी बनके तैयार हुई है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये छोटी वाली पूरी जो देखिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो आपको कौन सी पूरी सबसे ज़्यादा पसंद आई है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये बड़ी वाली भी पूरी है, ये भी फूली हुई है, अभी तक देखिए आप सॉफ्ट नहीं पड़ी है। मैं दिखा रही हूँ आपको, बहुत देर हुआ है इसे बनाए हुए लेकिन अभी तक सॉफ्ट नहीं हुई है। तो आप लोग भी बनाएं, एंजॉय करें। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मैं मिलूँगी इंशाल्लाह ऐसे ही आसान वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।